आलेलूया, सबको जैन मसीकी, आईये मेरी भष्चवाणी की पुस्तक से आज की पवित्र वचन को पढ़ते हैं, जो कि परमिसर केतास、 प्रेरित अंकुर येश्चुप नरुला जी और परमिसर की तासी, पास्टर सौनिया येश्चुप नरुला जी के तु्हारा लिखिके गई है आज का पवित्रवचन गणत सब्दों को रद करनी जैसे की उत्पति की पुष्टक अध्याय एक के दो से तीन में लिखा है प्रत्वी बेडोल और सुनसान पड़ी थी और गहरे जल के उपर अंध्यारा था तथा प्रमिस्टर का आत्मा जल के उपर मंडलाता था अगर आप मतलब होता है और सब बुरी बाते जो अंध्यरे में आती है और जब परमिश्वर ने कहा कि रोस्मी हो जाए तो रोस्मी हो गई बाइबल में लिखा है कि परमिश्वर ने आपको भी अपने शेरुप में बनाया है और आपके अंदर अपनी सांस हुखी है उसलिए अगर आपको अपने जीवन में बदलाब चाहिए बरकत और चंगाई चाहिए तो आपको परमिश्वर की तरह मुह से बोलना पड़ेगा वैस कल़ सब्द जो लोगों ने आप के लिए बोले है जब तक आप उन्हें परमिश्व मसी के नाम से रद नहीं करेंगे वे आपकी जिंदगी में काम करते रहें इसलिए अगर आप परमिश्वर से आसिस लेना चाहते हैं तो अपने जीवन से हर गलस सब्द को रद करें बाइबल में जब हम पतरस के बार में पढ़ते हैं तो लिखा है कि जब प्रभु येश्व मसी पकड़वाए गए तो प्रभु येश्व मसी ने ही तीन बार उसे अंगीकार करवाया कि तू मुझे प्यार करता है या नहीं प्रभु येश्व मसी ने उसके मुह से ही उन सब्दों को रद किया मेरे प्रियोग आप अपने मुह से अपने लिए अपने बच्चों के लिए और किसी के लिए भिए गड़ सब्द बोलते हैं पर फिर कभी भी प्रार्थना में बैठ कर उनसे सब्दों को रत नहीं करते और वही सब्द उनकी जिन्दगी में काम करते हैं इसलिए वे अपनी बरकत चंगाई को हास्आल नहीं कर पाते वह इस बात की और दिहार नहीं देतें कि उनके मुँँ के सब्दों में ताकत है इसलिए मेरे पिडियो अगर आप चाहते हैं कि आप आसिसित हों आपके बच्चे आसिसित हों आप अपनी चंगाई को पाएं तो इस बात के लिए जरूर प्रात्ना करें कि परमिश्वर हर एक वह गलत सब्द जो किसी ने मेरे लिए और मेरे घराने के लिए बोले हैं वह रद हों और वह हर गलत सब्द जो मेरे मुँँ से किसी और के लिए निकले हैं वह भी रद हों तो कि गलत सब्दों को रद करना जरूरी है फिर ही आप अपनी आसीज चंगाई को पाते हैं इस वचन के द्वारा परमिश्वर आपको आसिसित करें आमें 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 यह प्राथना आपके द्वारा की जाएं सर्शक्तिमान परमिश्वर इस वचन के लिए मैं आपको धन्यवाद करता हूं परमिश्वर मैं जान चुका हूँ कि गलत सब्दों को रद करना जरूरी है परमिश्वर मैं प्राथना करता हूँ कि हर वह गलत सब्द जो मेरे और मेरे घराने के लिए बोला गया है या फिर मेरे मुह से किसी और के लिए निकला है वे प्रभी ईशु मसी के नाम से रद हो आमें, आमें, आमें God bless you all of you प्रमेश्टर आपको इस वच्छन के द्वारा आसिसित करें मेरा विश्वास है कि आज कि इस वच्छन को पढ़ने या सुनने के द्वारा आप अपने सभी गलत सब्दों को रद करेंगे प्रभी ईशु मसी के नाम में आप सब bless है आजसिसित है प्रमिश्टर आपको bless करें आमें, आमें, थेंकिजीजिस